आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ घी बनाने का दो बहुत ही आसान तरीका। अगर आपको घी बनाना झंझट का काम लगता है तो आप ये वीडियो ज़रूर देखें, फिर आपको बहुत ही ईजी लगने लगेगा। मैंने बहुत ही आसान तरीका बताया है। चलिए बनाना शुरू करते हैं। मैंने आपको बोला कि मैं दो तरीके से बताऊंगी, तो मैंने यहाँ पर दो जगह मलाई को रखा है। ये देखिए, तो पहले मैं ये जो कम मलाई है ना, ये वाला आपको बना के दिखाती हूँ। ये बहुत ही आसान वाला है। गैस पर कढ़ाई रखिए और उसमें मलाई डाल दीजिए। अगर कढ़ाई नॉन स्टिकी है फिर तो बहुत ही अच्छा, लेकिन नॉन स्टिकी नहीं है आप किसी भी कढ़ाई में बना सकते हैं। बस कढ़ाई नीचे का तला जो है वो थोड़ी मोटी होनी चाहिए, जिससे कि नीचे में घी जलेगा नहीं। तो सारी मलाई को उसमें डाल देंगे और आँच यहाँ पर गैस का जो फ्लेम है उसको लो कर दें और मलाई को चलाते रहें। जब तक घी अच्छे से पिघल जाता है तब तक उसको चलाते रहें। मलाई जब इतना तक पिघल जाए तो यहाँ पर गैस को कम कर दें और उसमें कोई चम्मच रख दें और इसको छोड़ दें। इसको बनने में थोड़ा टाइम लगेगा। चलिए तब तक दूसरा तरीका बताती हूँ मैं। मिक्सी जार में डालें, जार को फूल नहीं भरें, आधा ही भरें, ऊपर में जगह रहने दें क्योंकि हमें उसमें पानी भी डालना है। तो यहाँ पर इतना मलाई डाल के इसको मैं एक बार चला लूँगी। बस एक बार मिक्सी चलाएं, इसके बाद इसमें ये देखिए ऐसा हो जाएगा। इसके बाद इसमें हम पानी डालेंगे। अगर ठंडी का दिन है तो उसमें हल्का सा गर्म पानी डालें। मैं यहाँ पर नॉर्मल पानी डाल रही हूँ। फिर इसको बंद करेंगे। जगह आप देख रहे हैं इतना खाली रखें और इसको बंद करके एक बार मिक्सी चला लेंगे। तो यहाँ पे इस पानी को निकाल देंगे, ऐसे साइड करके इस पानी को निकाल दें और इसमें फिर से उसी तरह से पानी डाल के मलाई को एक बार और चला लें। पानी डालें, ढक्कन बंद करके मिक्सी को एक बार और चला लें। यहाँ पर आप देख सकते हैं मलाई को अभी तक मैंने हाथ नहीं लगाया है और यहाँ पर इस पानी को मैं फिर से निकाल दूँगी। और ये देखिए बिना हाथ लगाए, बिना किसी मेहनत के हमारा मक्खन बन के तैयार है। मैं इस पानी को ऐसे निकाल दूँगी। यहाँ पर मैंने मलाई को हाथ भी नहीं लगाया और बिल्कुल पानी को भी टच नहीं किया और ये हमारा बिल्कुल ही ताज़ा वाला मक्खन बन के तैयार है। अब इसका हम घी बनाएंगे। ये बहुत ही आसान तरीका है, अगर आपको पता है तो आप कमेंट करके बताइएगा। और यहाँ पर हमारा देखिए हाथ बिल्कुल गंदा नहीं हुआ। अब मैं इसको साइड रख दूँगी और अब हम जो घी बना रहे हैं बिना मलाई फेंटे वो दिखा रही हूँ आपको। चलिए कढ़ाई की तरफ चलते हैं। ये देखिए यहाँ पर दस मिनट बाद का ये मैं दिखा रही हूँ आपको, घी बनना शुरू हो गया है। इसको एक बार चला दें, बीच बीच में इसको चलाते रहने तो ये नीचे से लग जाता है। तो यहाँ पर दस मिनट बाद फिर से इसको देखिए घी बनना हमारा शुरू हो गया है। यहाँ पर इसको चार पाँच मिनट और पका लूँगी। बस इसको ठंडा करके छान लेंगे।
छानने के लिए यहाँ पर स्टील का छन्नी यूज करें और स्टील के बर्तन में ही घी को निकालें। इस तरह से मैं इसको निकाल लूँगी। तो ये जब आप बिना फेंटे हुए घी बनाते हैं उसका ऐसा बनता है, ये देखिए। और उसी पैन में मैं दूसरा घी भी बना लूँगी। सारे मक्खन को उसमें डाल दें और धीमी आंच पे इसको पकने दें। ये जो हमने मिक्सी में बनाया है, मलाई को मिक्सी में फेंटने के बाद जब हम घी बनाते हैं तो उसको बनने में कम टाइम लगता है। तो यहाँ पर आपका गैस बचता है। मैं आपको यहाँ पर सजेस्ट करूँगी, अगर आपके पास मिक्सी जार है, आप पहले मलाई को फेंट लें, मक्खन बना लें, उसके बाद उसमें घी बनाएं। इससे क्या होगा कि उसमें वेस्टेज भी कम निकलेगा और आपका गैस भी कम खर्चा होगा। तो अगर आपके पास टाइम है तो आप मलाई से पहले मक्खन बना लें, उसके बाद घी बनाएं। लेकिन अगर आपके पास टाइम बिल्कुल नहीं है तो आप पहले वाला स्टेप फॉलो कर सकते हैं। अब मैं इसको भी छान लूँगी। ये देखिए, दोनों ही मलाई से इतना घी बना है। घी को हल्का गर्म में ही छानें, बिल्कुल ठंडा हो जाएगा तो फिर वो जम जाएगा। तो यहाँ पर इतना घी, तो यहाँ पर आपको जो इजी लगे उस स्टेप से घी बना सकते हैं। और ये जो बचा हुआ वेस्टेज होता है ना, ये इसमें आप चीनी मिला के ऐसे खा सकते हैं या इसका पराठा भी बना सकते हैं। और मलाई वाला पानी से आप आटा गूंद सकते हैं। दोनों ही चीज़ें को यूज कर लें। मैं आपको शीशे के जग में निकाल के दिखाती हूँ, इसमें क्लियर दिखेगा। तो यहाँ पर ये देखिए, ये लगभग एक किलो घी बन के तैयार है। और आपने देखा कितना आसान तरीका है। अगर आप मेरा वीडियो देखकर आपको लगता है घी निकालना आसान काम है, आप हमको कमेंट करके बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें।